हेलो फ्रेंड, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। तो इस वीडियो में बात करने वाला हूं GUS versus NAV के बीच होने वाले मैच के बारे में। यहां पे मैं आपको दोनों टीमों के बारे में बताऊंगा और साथ में एक ज़बरदस्त टीम भी क्रिएट करके मैं यहां पर आपको देने वाला हूं। तो इस वीडियो को आप पूरा देख लीजिएगा, कहीं भी स्किप मत कीजिए। लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को कर लें सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें और साथ ही साथ मेरे Telegram चैनल पर भी आप ज्वाइन हो सकते हैं, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो वहां पर जाकर आप ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि वहीं पर आपको फाइनल टीम भी मिलेगी। तो आइए मैं बात करूं अब दोनों टीमों के बारे में। तो दोनों टीमों में मैं बात करूंगा पहले GUS के बारे में। तो GUS की परफॉर्मेंस मैं आपको बता दूं, पहले इनको बता दूं इनकी रैंक कितनी है। तो इनकी रैंक इस समय तीसरी है। वहीं पे बात करूं, देखिए ये टोटल 21 मैच जीते हैं और 16 मैच में इनको हार का सामना करना पड़ा है। वहीं पे बात करूं NAV के बारे में, तो NAV के बारे में बात करूं तो इनकी रैंक नौवीं है। वहीं पर ये 14 मैच जीते हैं और 25 मैचों में इनको हार मिली है। तो मेरे हिसाब से आप समझ गए होंगे कि ये इन दोनों टीमों में कौन मजबूत है। यहाँ पे मुझे मजबूत GUS नज़र आ रही है और शायद इस मैच को भी ये जीत सकती है। तो मैं यहाँ पे देखिए प्लेयर की कॉम्बिनेशन जो होगा, मैं छः प्लेयर लूँगा GUS की तरफ से, वहीं पर तीन प्लेयर मैं लेके चलूँगा NAV की तरफ से। ये शायद कॉम्बिनेशन मेरे हिसाब से बेस्ट होगा, इसी पे मैं टारगेट करके चल रहा हूँ। तो आइए मैं आपको यहाँ पे टीम अब क्रिएट करके दिखा देता हूँ। हाँ, तो यहाँ पे मैं पहले बात करूँगा पीचर के बारे में। तो मैं पीचर के बारे में पहले आपको बता दूँ कौन-कौन से यहाँ पे पीचर आपको खेलने वाले हैं। यहाँ पे आपको खेलने वाले हैं एल फर्नांडो और वहीं पे दूसरे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे देखिए आर करिलो। यहाँ पे करिलो नीचे थोड़ा आपको मिलेंगे, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे आर करिलो मिलेंगे। अब इन दोनों को मैं परफॉर्मेंस की बात करूँ, यहाँ पे मैं पहले आपको करिलो के बारे में बता देता हूँ। देखिए करिलो की बात करूँ तो यहाँ पे ये टोटल छः मैच खेले हैं अभी तक, मतलब पिचर हर बार अलग खेलता है, तो यहाँ पे अभी तक ये सिक्स मैच खेले हैं, जिसमें से ये एक मैच में जब खेले हैं तो एक मैच में इनको जीत मिली है, वहीं पर ये पांच मैचों में इनको हार का सामना करना पड़ा है। तो करिलो की उतनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं करूँ कहूँगा कि है, लेकिन हाँ जब पिछली बार खेले थे इनकी जो परफॉर्मेंस थी बहुत ही अच्छी थी करिलो की, तो इनको लेके चल सकते हैं या तो यहाँ से ड्रॉप कर सकते हैं। मैं आते हूँ यहाँ पे देखिए फर्नांडो को मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, एन ए वी की तरफ से ये खेलेंगे करिलो पीचर में। यहाँ से एल फर्नांडोस को ले लीजिए, ये बेहतर रहने वाले हैं मेरे हिसाब से, ये बेस्ट पड़ेंगे आपको पीचर में, आप इनको लेके चल लीजिएगा। अब बात करूँ आउटफील्डर की, तो आउटफील्डर की मैं बात करूँ यहाँ पे, तो यहाँ पे दो प्लेयर हैं जो मैं लेके चल रहा हूँ आउटफील्डर में, जो मेरे हिसाब से बेहतर रहने वाले हैं। यहाँ पे आपको मिल जाएंगे देखिए जे आस्टिन और यहाँ पे एल जेरमन को लेके मैं चल रहा हूँ। जे आस्टिन की परफॉर्मेंस मैं आपको पहले यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए जे आस्टिन एक ही मैच खेले हैं, अच्छा किए हैं, अट्ठारह का स्कोर किए थे। एक ही मैच की इनकी जो रिकॉर्ड है ड्रीम इलेवन पर, उस बेस पर मैं कह रहा हूँ। जे आस्टिन की परफॉर्मेंस ठीक है, इनको भी चाहें तो रख सकते हैं, नहीं तो ऊपर मैं बात करूँगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सी जजूटा की जजूटा की परफॉर्मेंस मैं आपको यहाँ पे पहले आपको बता दूँ। देखिए पिछले मैच में ग्यारह का स्कोर, उससे पहले देखिए जीरो, फिर जीरो, फिर जीरो, फिर एक मैच में चौबीस का स्कोर। तो इस बेस पे आप देखेंगे तो लगातार ये जीरो का स्कोर किए हैं, एक मैच में ग्यारह, एक मैच में चौबीस की स्कोर। तो मेरे हिसाब से कोई खास परफॉर्मेंस है नहीं, लेकिन चाहें तो इनको आप रख के चल सकते हैं, बेहतर रहेंगे क्योंकि आपके पास क्रेडिट बचेगा तो उस क्रेडिट का इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे सी जजूटा को लेके चल सकते हैं, एक बड़े प्लेयर हैं, चाहें तो रख लीजिएगा। यहाँ पे आस्टीन को मैं यहाँ पे फ़िलहाल लेके चल रहा हूँ, जो मेरे हिसाब से बेहतर रहेंगे। एक मैच है, पिछला मैच बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दिखाते, अट्ठारह का स्कोर किए थे। अब बात करूँ यहाँ पे दूसरे एल जर्मन जर्मन की बात करूँ तो इनकी परफॉर्मेंस की बात करूँ तो ये बेहतर प्लेयर हैं। इनको चाहें तो कैप्टन या वाइस कैप्टन भी आप यहाँ से बना सकते हैं, ये बेहतर पड़ने वाले हैं आपको। मैं इनकी परफॉर्मेंस आपको बता दूँ, पिछले मैच में तेईस का स्कोर, उससे पहले बीस, फिर बाईस और फिर अट्ठारह, फिर सोलह का स्कोर। तो लगातार इनकी परफॉर्मेंस देखेंगे तो इंक्रीज़ करता रहता है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे जर्मन को तो आप ज़रूर ले लीजिएगा कैप्टन या वाइस कैप्टन की तौर पर। पिक तो करना ही है आपको, हंड्रेड परसेंट इनको पिक करना ही है आपको। तो इनके अलावा कोई यहाँ पे और ख़ास ऑप्शन मुझे नज़र नहीं आ रहा है, तो यहाँ पे इन इन दोनों को लेके चलिए, ये बेहतर रहने वाले हैं। अब बात करूँ इन फील्डर की, इन फील्डर में मैं आपको बता दूँ एम जैमे बेस्ट प्लेयर, इनको आप लेके चल सकते हैं। इनकी पिछले मैच में तेरह का स्कोर, उससे पहले ग्यारह, फिर सोलह, फिर जीरो और फिर चार का इनका स्कोर है। तो ये बेहतर स्कोर है, आप लेके इनको चल सकते हैं। वहीं पे आप आ जाइए नीचे, जे कास्टिलो, जे कास्टिलो की परफॉर्मेंस बता दूं तो पिछले मैच में बीस का स्कोर, उससे पहले चार और फिर तेरह का स्कोर है इनका। तो जे कास्टिलो भी एक अच्छे प्लेयर हैं, आप इनको भी लेके चल लीजिएगा, बेहतर रहने वाले हैं। वहीं पे बात करूं देखिए एम गुटीरेज, एम गुटीरेज की परफॉर्मेंस मैं बता दूं तो एम गुटीरेज की परफॉर्मेंस देखिए यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ, रुक जाइए, इनकी परफॉर्मेंस यहाँ पे, हाँ एम गुटीरेज की परफॉर्मेंस पिछले मैच में इन्होंने तेरह का स्कोर किया है और एक मैच में चार का स्कोर है इनका। तो ये भी ठीक ही ठाक स्कोर कर रहे हैं, लेकिन कुछ खास कर अभी तक नहीं पाए हैं, लेकिन एक बड़े प्लेयर हैं, तो इसलिए मैं कहूँगा कि यहाँ से एम गुटीरेज को लेके चल जाइए, ये बेहतर रहेंगे आपको।
अब आ जाइए नीचे की प्लेयर, मैं यहाँ पे बात करूँ ई अरुण ब्रेना, यहाँ पे मैं इनकी बात करूँ तो इनकी परफॉर्मेंस मैं आपको बता दूँ तो ई भी एक अच्छे प्लेयर हैं, पिछले मैच में अच्छी परफॉर्मेंस दिखाए थे। इन्होंने चौंतीस का स्कोर किया है पिछले मैच में। उससे पहले इनका स्कोर चार का था, फिर सोलह का स्कोर है इनका, और फिर आठ और फिर चार का स्कोर है। तो ये कभी कल बहुत बड़ा बड़ा स्कोर भी कर सकते हैं। तो इस बेस पे मैं इनको लेके यहाँ पे चल रहा हूँ, जो मेरे हिसाब से बेस्ट रहने वाले हैं। अरु बरेना, यहाँ से इनको आप ले लीजिएगा, बेहतर रहेंगे। वहीं पे बात करूँ, यहाँ पे पांचवें प्लेयर आपको मिल जाएंगे ए इशू लोपेज, ये लोपेज कर सकते हैं, इनको भी आप यहाँ से पिक कर सकते हैं। इनका भी पिछले मैच में परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा है, तीस का स्कोर, उससे पहले सात का स्कोर, तो इनको भी आप यहाँ से पिक कर लीजिए, बेहतर रहने वाले हैं। तो ये पांच प्लेयर हैं जो मेरे हिसाब से बेस्ट, ये पांच इनफील्डर हैं जो मेरे हिसाब से बेस्ट हैं। इन पांचों इनफील्डर को आप लेके चल सकते हैं, ये बेहतर रहने वाले हैं। तो पीचर मैंने आपको बता दिया है कि यहाँ पे फर्नांडो को आप लेके चलेंगे यहाँ पे पीचर। वहीं पे बात करूँ कैचर की, तो कैचर में यहाँ से मैं कहूँगा कि ओ रेंटेरिया को ले लीजिए, बेहतर रहेंगे। कुछ खास परफॉर्मेंस दिखाए नहीं है लेकिन लेके चल सकते हैं, ये बेहतर आपको रहने वाले हैं। तो मैं इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन की अब बात करूँ, कैप्टन में यहाँ से एल जर्मन जो मेरे हिसाब से बेस्ट पड़ेंगे, आप इनको यहाँ से पिक कर लीजिएगा, बहुत ही गजब के ये प्लेयर हैं। और यहाँ से यहाँ से चाहें तो वाइस कैप्टन ई अरु बरेना को आप यहाँ से लेके चल सकते हैं, नहीं तो यहाँ से जे कास्टिलो को भी आप यहाँ से वाइस कैप्टन लेके चल सकते हैं। तो मैं आपको टीम प्रीव्यू दिखा देता हूँ, तो इस टीम के साथ आप जा सकते हैं, ये टीम मेरे हिसाब से बेस्ट रहने वाला है। देखिए फिर भी मैं आपको एक बात और बता दूं, फाइनल टीम आपको Telegram चैनल पे मिलेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाकर आप ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि वहीं पर आपको फाइनल टीम भी मिलेगी लाइनअप के बाद। तो इस वीडियो में बस इतना ही, आगे के वीडियो के लिए मुझे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय हिंद।